सत श्री अकाल दोस्तों, tricking चैनल में आपका स्वागत है। सीखने की कोई उम्र नहीं होती। मेरा नाम सनी गांधी है। दोस्तों, मार्केट में एक नया फ्रॉड चल रहा है अभी। आपने क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड का क्लोन तो सुना होगा, उसका क्लोन बना के फ्रॉड होता है, लेकिन अब नया जो फ्रॉड चल रहा है उसमें आपके सिम कार्ड है उसका क्लोन बना के और यूपीआई के माध्यम से आपका सारा जो भी बैंक बैलेंस है पूरा निकाल लिया जाता है। ये अभी नया फ्रॉड आ रहा है, एकदम लेटेस्ट फ्रॉड है ये। और इसको बचने के लिए ही मैं आज आपको बताऊंगा कि आप कैसे बच सकते हैं। अगर आपके पास SBI का अकाउंट है तो आप उसको आप बचा सकते हैं अगर आपका सिम फ्रॉड होगा तो। दोस्तों, उसके लिए क्या करना होगा मैं आपको पूरा एक एक करके प्रोसेस बताऊंगा। पहले सबसे पहले आप प्ले स्टोर में जाएंगे और आप S B I YONO S B I lite ये ऐप को डाउनलोड करेंगे। अगर डाउनलोड कर चुके हैं तो बहुत अच्छी बात है, उसको ओपन करेंगे, और डाउनलोड नहीं किए तो जल्दी से डाउनलोड करके रजिस्टर करके इसको ओपन करिए। दोस्तों, हैकर लोग क्या करते हैं मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए, आपका वो जो सिम कार्ड है उसका वो क्लोन बनाते हैं और उसके बाद क्या करते हैं, वो आपका जो मोबाइल हैंडसेट जो रजिस्टर रहता है उसको डीलिंक कर देते हैं और अपना उन लोग हैंडसेट रजिस्टर कर लेते हैं। उसके बाद वो अपने यूपीआई रजिस्टर कर लेते हैं और उसके बाद वो यूपीआई से क्या करते हैं, आपके जो भी अकाउंट में है वो सिम का क्लोन रहता है, पूरे पैसे ट्रांसफ़र करके अपने अकाउंट में ले लेते हैं। तो SBI ने क्या किया, आप यूपीआई को आप ब्लॉक ब्लॉक कर सकते हैं। देखिए, आपके पास सुरक्षा कैसे रहेगी मैं आपको बता देता हूँ। आप अगर अपनी यूपीआई को ब्लॉक करेंगे, देखिए SBI का जो यूज़र आईडी है, पासवर्ड है और प्रोफाइल पासवर्ड है, वो सिर्फ आपको पता है। इसको आपको छुपा के रखना है, ये हैकर तक नहीं पहुंचना चाहिए। आपको आपकी SBI की जो user ID, password, profile password, transaction password, इसको ऐसे जगह रखेंगे कि कहीं भी लीक नहीं होना चाहिए। अगर ये पता लग गया तो फिर कोई नहीं रोक सकता, इसलिए आपको इसको छुपा के रखना है। उसके बाद क्या करना है आपको मैं बता रहा हूँ। देखिए, आपको SBI में जाना है। यहाँ पर आपको सर्विसेज लिखा हुआ दिख रहा होगा, उसको क्लिक करेंगे। अब इनेबल डिसेबल यूपीआई लिखा हुआ दिख रहा होगा, उसको क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपसे इंटरनेट बैंकिंग प्रोफाइल पासवर्ड पूछ रहा है, उसको डालकर सबमिट को क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप इनेबल है कि डिसेबल यूपीआई अकाउंट उसका स्टेटस देख सकते हैं। इनेबल यूपीआई अकाउंट अगर ऑन लिखा है तो उसे ऑफ कर दें और सबमिट को क्लिक कर दें। फिर कंफर्म के लिए एक और बार पूछेगा, आप कंफर्म क्लिक कर देंगे। अब आपके पास ओटीपी मोबाइल या ईमेल में आएगा, उसे डालकर सबमिट कर देंगे।
अब देखेंगे लिखा हुआ है UPI successfully disable for your account number, you can not perform UPI transaction for this account. यानी आपका जो यूपीआई जो था वो उसको हमेशा के लिए डिसेबल कर दिया गया है। अगर आपका सिम का क्लोन भी बन जाएगा तो वहाँ पे यूपीआई नहीं कर पाएगा वो हैकर। बस आप इतना ध्यान रखेंगे अपने मोबाइल में आप अपने SBI का user ID, password, profile password कुछ भी सेव ना रखें।
फिर मैंने चेक करके देखा, देखिए मैंने एक रुपया गूगल पे से सेंड किया, सेंड नहीं हुआ। उसके बाद मैंने फ़ोन पे से भी ट्राई किया, फ़ोन पे से मैंने देखिए सौ रुपये भेज के देखा, उसमें आ गया message your bank has either blocked और फ्रोजन योर अकाउंट. तो दोस्तों आप भी ऐसे एक बार भेज के चेक कर लीजिएगा।
और मैं आपको बोलना चाहूँगा, अगर आप सोच रहे होंगे यूपीआई से तो आपने बच लिया, लेकिन अभी भी आपका एक रास्ता और है, आप डेबिट कार्ड के द्वारा भी ठगे जा सकते हैं। तो उसके लिए भी एक देखिए मैंने वीडियो इसमें लंबी हो जाएगी, उसकी एक अलग मैंने वीडियो बनाई हुई है, आपको मैं यहाँ पे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आपको आई बटन में भी दिख जाएगी।
डेबिट कार्ड की सुरक्षा के लिए आप वो वीडियो देख लीजिएगा। अभी दोस्तों वीडियो ख़त्म नहीं हुई है, अभी बहुत इन्फॉर्मेशन है आपके लिए, प्लीज़ इसको स्किप मत करिएगा और यहाँ से छोड़ के मत जाइएगा। देखिए दोस्तों, अगर आपको लग रहा होगा कि मैं यूपीआई ट्रांजैक्शन बिल्कुल नहीं करता, तब तो इसको आप ऑफ करके रखिए। और अगर आप बहुत ज़्यादा ट्रांजैक्शन करते हैं और आपको लग रहा होगा कि मेरे को बार बार ये तो ऑफ करना पड़ेगा, सेम यही प्रोसेस है, ऑन करना होगा तो, और बार बार मैं ऑफ करूँगा ऑन करूँगा मेरा टाइम वेस्ट होगा, तो एक काम करिए, आपके लिए भी एक उपाय है। आप क्या करिए, अपनी यूपीआई की जो ट्रांजैक्शन आप जितना करते हैं महीने में, जितने भी आप करते हैं, उसकी एक लिमिट सेट करके रख लीजिए, ताकि अगर आपका अगर सिम स्वैप हो जाता है तो उस लिमिट से ज़्यादा आपको नुकसान ना हो। लिमिट तो आप ज़रूर सेट करके रख लीजिए। देखिए उसके लिए क्या करना पड़ेगा मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ।
सेम वही प्रोसेस को दोहराएंगे। यहाँ पर आपको सर्विसेज लिखा हुआ दिख रहा होगा, उसको क्लिक करेंगे।
यहाँ पे आपको दिख रहा होगा सेट यूपीआई ट्रांजैक्शन लिमिट, इसको आप क्लिक करेंगे। फिर आपसे प्रोफाइल पासवर्ड पूछेगा, जल्दी से आप डाल के सबमिट कर देंगे। अब देखेंगे यहाँ पे आपकी डिफ़ॉल्ट यूपीआई ट्रांजैक्शन लिमिट एक लाख रुपए है। आप महीने में आप कितना यूज़ करते हैं आप अपने हिसाब से देख लीजिए और यहाँ पे उसमें सेट कर दीजिए। देखिए मैं उदाहरण के लिए पाँच हज़ार सेट कर देता हूँ और फिर कंफर्म में भी सेम लिमिट वही लिखेंगे जो आप ऊपर लिखे हैं। तो मैं पाँच हज़ार लिख के सबमिट को क्लिक कर देता हूँ। अब आपको एक बार और कंफर्म को क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर ओटीपी आएगा, वो ओटीपी को डालकर आप सबमिट कर दीजिए।
Voila, your UPI transaction limit request has been successfully set. Instant आपकी यूपीआई जो ट्रांजैक्शन लिमिट है वो सेट हो गई। दोस्तों अब इस लिमिट से ज़्यादा कोई भी पैसा ना निकाल सकता। अगर आपको वापस निकालना है या कुछ चेंजेस करना है तो सेम प्रोसेस है, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपनी। ऐसा नहीं कि आपने एक बार सेट कर दिया तो लिमिट चेंज नहीं होगी, आप कितने बार भी लिमिट चेंज कर सकते हैं।
दोस्तों अगर आपका SBI bank में अकाउंट है या आपके पास क्रेडिट कार्ड है या डेबिट कार्ड है SBI का, तो उसके रिलेटेड मैं बहुत सारे वीडियो बनाता हूँ। मैंने बहुत सारे वीडियो बनाई हुई है और अभी बहुत सारे वीडियो बनाऊंगा जो आपको सबसे पहले मेरे चैनल में देखने को मिलेगी। तो इसलिए अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दोस्तों अगर आपको लगा होगा ये वीडियो जरा सा भी यूजफुल है तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।
और दोस्तों अगर आपको कुछ पूछना है तो नीचे कमेंट में पूछ लीजिएगा। मिलते हैं अब नए वीडियो में। सीखने की कोई उम्र नहीं होती। Thank you friend.